अस्वीलिया के प्रधान मंत्री का चार दिवसी भारत दौरा है और ऐसे में पी-एम मोदी पहुंचे स्टेडियम भारत अस्वीलिया के प्रधान मंत्री आज क्रिकेट मैच देखेंगे एहमदबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में मैच आयजुत होगा और ऐसे में मैच के दोरान कमेंटरी भी कर सकते हैं प्रधान मंतरी मोदी और एंथनी अलबनीज और भारत औस्ट्रीलिया के बीर चौथा और अंतिम टेस मैच और ऐसे में दोनों देशों के प्रधान मंतरी साथ में मौदूरी और साथ में इस टेस मैच को देखेंगे और यह तस्वीर आपको दिखा रहे हैं एहम्दबाद से तस्वीरे हैं जहाँ पीमोदी स्टेडियम पहुंचे है भारत और स्वीलिया के प्रधान मंतरी आज और क्रिकेट मैच साथ में देखेंगे और देखें जिस तरह की तस्वीर आज देखने को मिलेगी जहाँ दोनों देशों के प्रधान मंतरी साथ में मौझूद रहेंगे और ऐसे में खयास लगाया जा सकते हैं कि दोनों देशों के बीच में प्यार और भाईचारा अब और भी ज्यादा बढ़ेगा और यह तस्वीर लगातार आप देख रहे हैं एहंदबाद से तस्वीर हैं या एहंदबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में मैच का आईजरों होगा भारत और अस्ट्रीला के बीच में मैच होगा क्योंकि जिस तरह से दोनों देशों के प्रधान मंतरी साथ में बैट के माश देखेंगे ऐसे में एक भाई चारे का संदेश भी पूरी दुनिया को दिया जाएगा हाला कि पी-मोदी स्टेडियम पहुंचे है तस्वीर अभी आपको दिखाई जहां भारत ऑस्टेडिया के प्रधान मंतरी साथ में मौजूद रहेंगे और देखे एहमदबार से लाइफ तस्वीर आप देख सकते हैं पुर्मन की सब्सटेडियम की अलगान सबस्टियायों सुरक्षा के लिए सभी पुकतर विवास्ता की गई हैं क्योंकि जैसा कि आपको बटाया भी कि दोनों दिशूंके प्रधान मंतरी मौजूद रहेंगे और ऐसे मीं अब चाग चौबन की गई है तो वहीं आप लाइफ तस्वीरे देख रहे हैं कि किस तरह से लोगों में उच्छा बहुर भी ज्यादा भड़ गया है मैच को लेकर के एक्साइटमेंट था ही है तो वहीं आप वक्यों की दोनों देशों के प्रधान मंतरी भी साथ में मौजूद रहेंगे और इस मैच को देखेंगे ऐसे में लोगों का डबल एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है और इसीदा लाइफ जस्फिर आपको एहम्दबाव से दिखा रहे हैं कि इस तरह से लोगों का पहुचने का सिलसला लगातार ज़ारी है प्रधान मंतरी नरेंद मोदी स्टेडियम पहुंचे है और आजका जो मैच होगा रुमान्चक मैच जो होगा भारत और अस्ट्रीला के बीच में टेश सीरीज का आखरी मैच है वो तो दोनों देशों के प्रधान मंतरी साथ पैटके उस मैच को देखेंगे और कहीं ने कहीं आशुंका है कि वो कॉमेंटरी भी कर सकते हैं क्योंकि जिस तरह से आपको बता है कि मैच का एकसाइटमेंट है क्रिकेट लवर्स को इंतिजार रहता है मैच का आजका मैच का फिरुमान्चक होने वाला है टेश सीरीज का आखरी मैच है तो ऐसे में एकसाइटमेंट बिलकुल बनी हुई है पर क्यूंकि दोदो देशों के प्रधान मंत्री भी इस साथ में बैट के इस मैच को दिखेंगे तो वो पल इस मैच को और भी ज्यादा खास बना देगा और ऐसे में दिखा जा सकता है किस तरह से पड़ी संख्या में युवा, महिला, बच्चे, बूरे, हर वर्ग के लोग लगातार स्टेडिया में एंट्री करते हुए दिख रहे हैं और यह उट्सा उनका बया करता है कि कितना खुश और उट्साहित है वो इस मैच के लिए और लगातार आपको लोगों की भीड दिखा रहे हैं, हजार उलाकों की संख्या में आज मैच में लोग जुटने वाले हैं और लोगों का उट्सा भी इस मैच को और खास बना देगा क्योंकि लगातार लोगों के पहुँचने का सिलसिला जा रही है और तस्वीरों में अगर आप गौर करके देखें तो पीछे भी भारी भीड आपको देखने को मिलेगी तो ही जो खास बात आज के मैच के होगी जहाँ भारत और अस्ट्रेलिया दोनों देशों के प्रधान मंत्री भी आज इस मैच को साथ में बैट कर देखेंगे जो के इस देश के बीच में प्यार और भाईचारे को और भी ज्यादा बढ़ाएंगे और देखें वो तस्वीर बहत खुपसूरत होगी कि जो हाँ रोमान्चक मैच चल रहा होगा भारत और अस्ट्रेलिया के टीम के बीच तो वहीं दोनों देशों के प्रधान मंत्री भी साथ में बैट के उस मैच का लुथ उचाएंगे और साथी में कॉमेंटरी भी कर सकते हैं प्रधान मंत्री तो ही अब लाइफ तस्वीर आप लगातार देख रहे हैं एहमदबाद से लाइफ तस्वीरे कि किस तरह से महिलाएं पुरुष छोटे बच्चे बड़े बुड़े हर वर के लोग लगातार मैच को देखनी के और बेहत खास आज का मैच होने वाला है यह तस्वीरे देख सकते हैं लोगों के चेरे पर खुशी है मैच को लेकर दोनों देशों के प्रधान मंत्री आज साथ ने बैट कर इस मैच का मजा लेंगे इस मैच का लुट्फ उटाया जाएगा और यह तस्वीर भी आज के इस मैच को खास बनाती है कि बड़ी संख्या में लोगों के पहुशने का सिलसला जारी है और क्योंकि दोनों देशों के प्रधान मंत्री आज इस मैच को देखेंगे तो वही पुलिस प्रश्यासन की जिम्मेदारी अब और भी ज्यादा बढ़ करता हुशा है